हेलो दोस्तों एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आप सभी का मैथेन मैजिक टीप्स यूटूब चैनल में दोस्तों इस वीडियो में हमें लेकिया है साइंस का भीवियाई सब्जेक्टिव कोशन जो आपके मैटिक एजाम के लिए काफी ही इंपोटेंट है तो इस वीडियो में हम फिजिक्स बैलोजी केमेश्टिव से लिए हैं भीवियाई सब्जेक्टिव कोशन जो बहुत बरमेटि एकजाम में पुछे जा चुके हैं और आपके भी एकजाम में पुछे जा सकती हैं तो चले दोस्तों बिना समया वीडियो को सुरू करते हैं द सब्सक्राइब केमेश्टिव से तो इसका आप सही जबाब लिखेगा कि समतल सता पर चुमबाकिये छेत्र के अभिलंबवत तता सता के छेत्र के गुननफल को चुमबाकिये फलक्स करते हैं इसका एसाई मात्रा को दोस्तों वेयर होता है जिसे फाई द्वारा निरूपित किया जाता है ठीक है तो यह अबजेक्टि में भी पुछा जा सकता है कि चुमबाकिये फलक्स का एसाई मात्रा क्या होता है तो आप लिखेगा वेयर और इसका जो संकेत सूत्र होता है वह फाई होता है और फाई का संकेत इस तरीके से होता है तो बहुत है कि समतल सता पर च चुंबकिये छेत्र के अभिलंबवा तथा सता के छेत्र के गुननफल को चुंबकिये फलक्स करते हैं इसका एस ही मातरक वेयर होता है जिसे फाइद वारा निरुपित किया जता है उसके बाद में जो दुसरा बीवियर सब्जेक्टिव कोशन है हमारा कि चुंबकिये तथा और चुंबकिये पदार्थ क्या है तो आप उसका सही जबाब लिखिएगा कि चुंबकिये पदार्थ वैसे पदार्थ है जो चुंबक को अपनी और आकरशित करते हैं यानि अपनी और खीचते हैं उसे चुंबकिये पदार्थ करते हैं जैसे नीकेल है कोबाल्ट है लोहा है इत्यादी यह सभी ऐसे पदार्थ है जो चुंबा को अपनी और आकर्षित करते हैं यानि खीचते हैं ठीक है उससे चुंबा की पदार्थ करते हैं बहुत इसे मल दोस्तों है कि वैसे पदार्थ जो चुंबा की और आकर्षित होते हैं चुंबा की और खीचे जाते हैं उस प्लास्टिक हो गया रबड कागज यह सभी ऐसे पदात है जो चुम्बग की और अकर्षित नहीं होती है उसके बाद में जो अगला काफी के कारन प्रकास का अप्वर्थ नहीं होता है है जब क्या अंत्रिक्स यात्री को आकास का रंग दिखाया देने लगता है तो उमीद करता हूँ कि आप सभी को वीडियो पसंद आ रहा होगा पसंद आ रहा होगा तो वीडियो को लाइक शेयर और चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले ताकि यह सही मैटी के आने वाले वीडियो आपसे मिलती रहे उसके बाद में कुछ मैं अगला दिया गया है कि सुर्योदो और सुर्यास्त के समय सुर्ज का रंग लाल दिखाई देता है कियो ठीक है तो हलाकि आप कोशन में अगर पढ़ते होंगे तो आप इसको देखे होंगे बहुत बार ये कोशन पूछा गया है मेटी एकजाम में कि स से निकलने वाली प्रकास के वर्णों का अधिक दूरी तय करना पड़ता है आज से बतादे जिसे कारण कम तरंग द्याद वाले प्रकास के वर्णों का तो प्रकिर्णन हो जाता है किन्तु लाल वर्ण का प्रकिर्णन कम होता है यानि सबसे कम जो प्रकिर्णन होता है वो समीप रहता है तो उससे निकलने वाली प्रकास के वर्णों को अधिक दूरी तय करनी परती है जिसके कान जो कम तरंग दर्ध वाले जो भी प्रकास के वर्ण होते हैं उनका प्रकिर्णन हो जाता है किन्तु लाल वर्ण का प्रकिर्णन सबसे कम होता है यही कान है कि तो चलिए फिरेंश अगला कोचन को देख लेते हैं और कोचन अमर यहां पर अगला दियागे कि टिंडल परभाव क्या है यह भी आपको मैट्रिक में बहुत बार पुछा गया है कि टिंडल परभाव क्या है को आप इस से लिखेगा कि पुलाइडी विलियन के कौनों दौरा प्रकास के प्रकीरण को टिंडल परभाव कहते हैं। फुलेसर दे के लिखना है कि टिंडल परभाव के करान ही प्रकास का मार्म दिखाई देता है चुक्छिए आपको वि मैठी के हामें दो माक्रीटłem पिछे जाएंगे इसलिए आपको ज्यादा लाइन में नहीड़ना है कि लिखना है पुलाइडी बिलियन के कनो द्वारा प्रकास के प्रकिर्णन को टिंडल परभाव कहते हैं और टिंडल परभाव के कारण है प्रकास का मार्ग दिखा जाता है उसके बाद जो अगला कुशन है माना कि वयमंडल ये अपवर्तन से आप क्या समेचते हैं वयमंडल ये अपवर्तन से आप या समेचते हैं तो आप उसका सही जबाब लिखेंगे कि वयमंडल का घंळतु भीर्विन परकार के होते हैं प्रितिभी के समीवेवालें वयменडल का घंळत सबसे अधीक होता है और उचाई बढ़ने के साथ साथ वायुमंडल का घणत भी घटते जाता है जब परकास वायुमंडल के वीविन घणत वाली परतों से गुजरता है तो उसके दिशा में जो होने वाले परिवर्तन को ही वायुमंडरी अपवर्तन कहते हैं परित्वी के समीब वाले वायवंडल का घंद तो सबसे अधीक होता है और उचाई बढ़ने के साथ साथ वायवंडल का घंद भी घटते जाता है जब परकास वायवंडल के विभीन घंद वाली प्रतों से गुजरता है तो उसके दिशा में होने वाले परिवर्तन को ही कोशन देख लिए हैं उसके चल लिए आपको ले चलते हैं वायलोजी के कोशन की वह जिसमें हम लोग देखेंगे 5 वीवाय इस सब्जेक्टिव कोशन बैलो जी का तो यहां पर आपकोशन नमबर कोशन यहां पर देख पार हैं बायोजी का कि मेंडल ने किस फरकार सी दिख मेंडल के परयोग पहँत बार पुछे जाते हैं कि मेंडल के परयोग के बारे में कुछ लिखे तो आप लिखेगा कि वैग्यानिक मिंडल ने लंबे मतर के पौधे और बौने पौधे के बीच जब स्वाप रागन करके लंबे और बौने पौधे का अनुपाद ग्याद किया तो तीन अनुपाद एक F1 PD में पाया गया इस परियोग से यहाँ पर चलता है कि यहाँ निश्कर्श निकलता है कि आपरा भावी गोण में ना ही कोई बदलाव आता है और ना ही लूप्त हो पता है पर फिर से देख लिजिए कि मिंडल ने लंबे मतर के पौधे और बौने मत पौधे के बीच श्वाप रागन करने पर लंबे और बौने पौधे का अनुपाद तीनुपाद एक F1 PD में पाया गया तो इस परियोग से यह निश्कर्श निकला है कि आप रभावी गोण में ना ही कोई बदलाव आता है और ना ही लूप्त हो पता है उसके बाद में हैक पौधे के बारे में भी कुछ ना आएगा कि बैग्यानिक हैकल का पुर्णा वर्तन शिधान्त क्या है पुर्णा वर्तन शिधान्त क्या है तो आप उसका सही जबाब लिखिएगा कि हैकल नामक बैग्यानिक ने पुर्णा वर्तन नामक शिधान्त का प्रति पादन किया ठ बूश रुपांत्रित भी होते हैं तो यह है दोस्तों हैकल महदै का पुर्णावर्तन का सिधान तूषरी अगला कुछ इनको देख लेते हैं तो दोस्तों वह पोप कहाँ आ कि लेमार् tram का पूर्णावर्तन का सिधान तो यहां पि आप लेकर पुशा जाएगा कि रोमन नमर एक में लिखेगा वातावरन का सीधा प्रभाव ठीक है ये डिकर आपको डेह देना है उसके बाद में लिखना है कि जीव की शनरचना काई की वियोहार और वातावरन का सीधा प्रभाव पड़ता है ठीक है उसके बाद में रोमन नमर दू में लिखना है अंगो के उपयोग एवम अनुपरियोग उसके बाद में डेह देके लिखना है कि आंगों से आंगों के कौम या अधी परियोग के कारण सरीर में जो परिवर्तन होता है उसे आपार जीता लक्षन कहते हैं एक बार खिर से देख लिजिए लेमार्ग का जयो सिधान्त आप लिखेगा फ लिखना है और लिखेगा अंगों के कम या अधी परियोग के कारण सरीर में जो परिवर्तन होता है उसे आप आरजिता लक्षन कहते हैं उसके बाद में जो अगला कुछी नहीं हमारा अनुवन सी गुन सी आप क्या समेश्टे ही तो आप उसका बिल्कुश सही जबाब पैतरी गुन कहते हैं जनेटिक इंजिनियरिंग क्या है तो आप उसका बिल्कु टो जहीं जबाब लिखेंगे जनेतिक इंजिनियरिंग को जीन सविए या पूर्ण योजना डीए ने तखनिक कहते हैं। जनेतिक इंजिनियरिंग में जीन अथवा जीन का कोई खंड निकाल कर दूसरे żyов में जोड दिया जाता है। इस परकार नए निर्मित जीवों को ट्रांसजेनिक जीव कहते हैं। य या आप अपने कोपी में नोट कर लें और इसे याद कर लें उसके बार में जो अगला क्वेश्चन है मारा कि मानों में लिंग निर्धारन कैसे होता है उम्मिद करना कि आप सब्सक्राइब को यह मालूम होगा कि मनुस में तेज़ जोड़े क्रोमोजूम पाए जाते हैं होते हैं एकस एकस जो मादा में होते हैं जब नर का एकस क्रोमोजूम मादा की एकस क्रोमोजूम से संजोग करता है तो पूत्री का जनम होता है ठीक है किन्तु जब नर का वाई क्रोमोजूम मादा की एकस क्रोमोजूम से संजोग करता है तो पूत्री का जनम होता है तो मैं एक बार फिर से मैं आपको अपनी भासे में बत्दा दूँ तो जब नर देखिए नर का मतलब पूरुष और मादा का मतलब इसी तो जब पूरुष में क्या होते हैं एक्स वाई होते हैं और मादा में क्या होते हैं एक्स एक्स होते हैं तो कहने का मतलब जब नर का एक्स माद का निर्धारन होता है ठीक है तो दोस्तों अगर आपको व्यू रहा है मैत फिजिक्स कमेश्टी और बाइलोजी में प्रोडम तो डाउटनट के वाट्सप नंबर और 8-400-400-400 पे किसी भी कोशन का फोटो खीचे और तुरंत वाट्सप करे 8-400-400 पे दोस्तों यहाँ पे किसी भी कठीन से कठीन सवालों का जवाब सीर्फ 10 सेकेट में पास रखते हो जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बक्स में दे दिया है आप डिस्क्रिप्शन बक्स क को डाउट डाउनलोड करें और करें अपने हार डाउट की छुट्टी दोस्तों मैं मोकिमान सारी जद मिलूंगा अगले वीडियो में नए वीडियो के साथ तक लिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद